दोस्तों, आप लोग फोर्थ Generation 4.5 Generation और इवन फिफ्थ Generation के फाइटर एयरक्राफ्टों के बारे में भी सुने होंगे। पर क्या आप लोगों को पता है कि अब इन एयरक्राफ्टों से अलग एक 4.9 Generation के Aircraft भी बन गया है? ऐसा भी एक देश है जो कि 4.5 Generation एयरक्राफ्टों से काफ़ी ताकतवर और फिफ्थ Generation के एयरक्राफ्टों से थोड़ा कमज़ोर एक ऐसे Aircraft को निर्माण कर लिया है, जो कि आने वाले समय में एफ़ सिक्सटीन राफेल और टाइफून जैसे ताकतवर तरीन 4.5 Generation के एयरक्राफ्टों के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बनेगा। दोस्तों, यहाँ पे मैं जिस Aircraft का बात कर रहा हूँ, वो है साउथ कोरिया के कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री के तरफ़ से निर्माण किया हुआ K F twenty one Boramae aircraft. Basically इन एयरक्राफ्टों को साउथ कोरिया के द्वारा एज ए नेक्स्ट Generation के Aircraft के रूप में डेवलप किया गया है, जिनमें कई तरीके के फिफ्थ Generation के टेक्नोलॉजी का तो उपयोग किया गया, लेकिन इन एयरक्राफ्टों को एक प्रॉपर फिफ्थ Generation के फाइटर एयरक्राफ्टों के तहत नहीं बनाया गया। और हाल ही में ही कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री के चेयरमैन के तरफ़ से अपने बोरमेर एयरक्राफ्टों को लेकर बयान देते हुए ये बताया गया है कि बोरमेर Aircraft एक 4.9 Generation का Aircraft है जो कि राफेल टाइफून और F-16 जैसे बेहतरीन एयरक्राफ्टों को आसानी से मात दे सकता है। बेसिकली बोरमेर एयरक्राफ्टों को लेके एक ब्रीफ इंटरव्यू के दरमियान उनके द्वारा बोरमेर एयरक्राफ्टों के बारे में कई तरीके के जानकारी पब्लिक के सामने रखा गया और उनके तरफ़ से यह भी कहा गया कि आज से करीब करीब नौ साल पहले साउथ कोरिया के कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री के तरफ़ से नेक्स्ट Generation के Aircraft के रूप में बोरमेर एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट का काम शुरू किया गया था। और ये बोरमेर Aircraft असल में केवल मात्र कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री के लिए नहीं, बल्कि संपूर्ण साउथ कोरिया के लिए एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है। और हाल ही में ही इन एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के फ़र्स्ट फ़्लाइट और कई सारे सीरियल टेस्ट के बाद कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री और कोरिया के एयरफोर्स के बीच में करीब करीब 20 बोरमेर एयरक्राफ्टों को लेकर एक समझौते के ऊपर भी हस्ताक्षर हुआ है, जो बेसिकली इन एयरक्राफ्टों की इनिशियल प्रोडक्शन वेरिएंट होगा। और रिपोर्ट के मुताबिक साल 2026 से इन एयरक्राफ्टों का इनिशियल डिलीवरी को भी शुरू कर दिया जाएगा। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के सहारे केवल मात्र साउथ कोरिया अपने एयरफोर्स को ही मॉडर्नाइज नहीं करेगा, बल्कि नेक्स्ट Generation के एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के लिए भी इन एयरक्राफ्टों का काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका रहेगा। इवन रिपोर्ट में तो ये तक दावा किया जा रहा है कि फ़िलहाल इन एयरक्राफ्टों को एक 4.9 Generation या फिर कहे तो माइनस फिफ्थ Generation के Aircraft के रूप में डेवलप किया गया है, लेकिन इसके जो आने वाले वर्जन है वो प्रॉपर फिफ्थ Generation का फाइटर Aircraft होगा। इवन कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री के सीईओ के तरफ़ से एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले कई तरीके के कटिंग एज टेक्नोलॉजी का भी ज़िक्र किया गया और उनका ये भी कहना है कि ऐसे कई सारे टेक्नोलॉजी इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल किया गया है जो करंटली 4.5 Generation के फाइटर एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल नहीं होता है। इवन उनके तरफ़ से अपने बयान में यह भी बताया गया है कि बेसिकली इन एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट साउथ कोरिया के एयरफोर्स में इस्तेमाल होने वाले F4 जैसे एयरक्राफ्टों के रिप्लेसमेंट के लिए किया गया है और पहले इन एयरक्राफ्टों को एक 4.5 Generation के एयरक्राफ्टों के रूप में ही डेवलप करने का इरादा रखा जा रहा था। मतलब इन एयरक्राफ्टों का भी क्षमता Rafale Eurofighter टाइफून या फिर एफ़ जैसा ही होता, लेकिन पूरा दुनिया में फिफ्थ Generation के फाइटर एयरक्राफ्टों के चलन को देखते हुए इसे और अधिक टेक्नोलॉजिकली सोफिस्टिकेटेड और लगभग फिफ्थ Generation के एयरक्राफ्टों के तर्ज पर डेवलप किया गया। इवन उनके तरफ़ से ये भी दावा किया गया है कि इन एयरक्राफ्टों का जो डिज़ाइन है वो इस तरीके का है कि ये रडार से निकलने वाले ज़्यादातर सिग्नेचरों को एब्जॉर्ब कर लेगा। मतलब ये Aircraft लगभग फिफ्थ Generation के फाइटर एयरक्राफ्टों के जितना ही स्टेल्थ फीचर का होगा। इवन इन एयरक्राफ्टों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने का भी बात कहा जा रहा है, जो कि काफ़ी कम एयरक्राफ्टों में अब तक ऑपरेशनली इस्तेमाल हो सका है और इवन कुछ फिफ्थ Generation के फाइटर एयरक्राफ्टों में भी अब तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं किया जा सका है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट टेक्नोलॉजी को फ़िलहाल सिक्स Generation के फाइटर एयरक्राफ्टों के ही टेक्नोलॉजी के रूप में देखा जा रहा है। इवन दोस्तों, उनके तरफ़ से अपने बयान में यह भी बताया गया है कि ओरिजिनली राफेल या एफ़ सिक्सटीन जैसे एयरक्राफ्टों को जहाँ पे एक थर्ड Generation के Aircraft के रूप में डेवलप करना शुरू किया गया था और बाद में अपग्रेड करते करते इन एयरक्राफ्टों को 4.5 Generation के Aircraft तक लाया गया है तो वहीं पे के एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों का जो डिज़ाइन है वो ओरिजिनली फिफ्थ Generation के एयरक्राफ्टों का है और धीरे धीरे करके अपग्रेड करके आने वाले समय में इसे केवल प्रॉपर फिफ्थ Generation के फाइटर एयरक्राफ्टों में ही कन्वर्ट नहीं किया जाएगा, बल्कि इन एयरक्राफ्टों के पास सिक्स Generation तक अपग्रेड होने का भी स्कोप है। अब दोस्तों के एफ़ ट्वेंटी वन बॉर्मेर एयरक्राफ्टों के पास ये जो टेक्नोलॉजिकली सुपीरियर फीचर है, इसकी वजह से इन एयरक्राफ्टों का एक्सपोर्ट का संभावनाएँ भी काफ़ी अधिक है और कई सारे ऐसे देश है जो अभी से ही के एफ़ ट्वेंटी वन बॉर्मेर एयरक्राफ्टों को लेकर इंटरेस्ट दिखा रहा है। बेसिकली अगर देखा जाए तो साउथ कोरिया के द्वारा इन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के दरमियान ही इंडोनेशिया को एज ए डेवलपमेंट पार्टनर के रूप में जोड़ा गया है और रिपोर्ट के मुताबिक इंडोनेशिया करीब करीब इन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट में 20 परसेंट भूमिका निभा रहा है और संभावित इन एयरक्राफ्टों का जो पहला एक्सपोर्ट कस्टमर है वो इंडोनेशिया ही होगा। इंडोनेशिया के अलावा भी गोल्फ के देशों के अंदर साउथ कोरिया इन एयरक्राफ्टों को लेकर स्कोप तलाश कर रहा है और कुछ हफ़्ते पहले साउथ कोरिया के एक हाई लेवल डेलीगेशन के साथ सऊदी अरबिया और यूनाइटेड अरब अमीरात के हाई लेवल डेलीगेशन का एक मीटिंग भी हुआ था और इस मीटिंग के दरमियान के एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों का भी ज़िक्र हुआ। बेसिकली साउथ कोरिया इन एयरक्राफ्टों के पार्टनर के रूप में सऊदी अरबिया और यूनाइटेड अरब अमीरात को जोड़ना चाहता है ताकि अपने हथियारों के एक्सपोर्ट के मार्केट को और एक्सटेंड कर सके। इवन अगर देखा जाए तो पिछले कुछ सालों के अंदर साउथ कोरिया हथियारों के एक्सपोर्ट के मार्केट में काफ़ी बड़ा भूमिका ले चुका है और कई तरीके के ऐसे हथियार है जो फ़िलहाल साउथ कोरिया के द्वारा अलग अलग देशों में एक्सपोर्ट किया जा रहा है, जिनमें साउथ कोरिया के द्वारा निर्माण किया हुआ के टू ब्लैक पैंथर जैसे टैंक से शुरू करके के नाइन थंडर जैसे आर्टिलरी और इवन लाइट Aircraft के रूप में डेवलप किया हुआ एफ़ ए फिफ्टी Aircraft भी पिछले कुछ सालों में कई सारे देशों के द्वारा खरीदा जा चुका है। अब ऐसे में के एफ़ ट्वेंटी वन बॉर्मेर एयरक्राफ्टों को केवल मात्र Rafale Eurofighter या एफ़ सिक्सटीन जैसे एयरक्राफ्टों के लिए ही एक बहुत बड़े खतरे के रूप में नहीं देखा जा रहा है, बल्कि आने वाले समय में ये भारत के एएमसीए एयरक्राफ्टों को लेकर भी एक बड़ा खतरा बन सकता है, क्योंकि अगर भारत एएमसीए एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट मार्केट में उतारता है तो भारत का सबसे पहला फोकस साउथ ईस्ट एशिया और गोल्फ के देश ही होगा। और फ़िलहाल भारत के एएमसीए Aircraft जहाँ पे बनना शुरू नहीं हुआ है तो वहीं पे साउथ कोरिया अपने के F twenty one Boramae एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को भी शुरू करने जा रहा है और ऐसे में इन एयरक्राफ्टों के एक्सपोर्ट का जो स्कोप है वो भारत के एएमसीए एयरक्राफ्टों के तुलना में अधिक होगा। हालाँकि एएमसीए एयरक्राफ्टों को एक प्रॉपर फिफ्थ Generation के Aircraft के रूप में बनाया जा रहा है, जो कि एएमसीए एयरक्राफ्टों के लिए एक पॉजिटिव पॉइंट होगा। लेकिन वहीं पे अगर साउथ कोरिया अपने के F twenty one Boramae एयरक्राफ्टों के नेक्स्ट वर्जन को एक स्टेल्थ फिफ्थ Generation की फाइटर Aircraft के रूप में बनाने का शुरू करता है तो जिस तरीके से इनिशियली सक्सेस मिला है उसे देखते हुए तो यही लग रहा है कि भारत के एएमसीए एयरक्राफ्टों से पहले साउथ कोरिया अपने के F twenty one Boramae के फिफ्थ Generation वर्जन को भी बना लेगा। और अगर ऐसा होता है तो नो डाउट एएमसीए एयरक्राफ्टों के मार्केट में उतरने से पहले ही साउथ कोरिया एक्सपोर्ट मार्केट के ऊपर अपने के F twenty one Boramae एयरक्राफ्टों को लेके एक दबदबा बना चुका होगा। अब दोस्तों के F twenty one Boramae एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो कई तरीके के एडवांस फीचर्स के साथ इन एयरक्राफ्टों को एक बेहतरीन Aircraft के रूप में बनाया गया है और इन एयरक्राफ्टों को फ़िलहाल twin engine single seated multi role aircraft के रूप में देखा जा रहा है। इसके ब्लॉक वन वर्जन एक एयर सुपीरियरिटी फाइटर होगा, जबकि इसके block two version multi role combat aircraft और एयर सुपीरियरिटी रोल दोनों ही निभा सकेगा। रिपोर्ट के मुताबिक एयरक्राफ्टों का फ़र्स्ट फ़्लाइट 19 जुलाई साल 2022 में हुआ था और साल 2026 से Aircraft ऑपरेशनल भी हो जाएगा। वहीं पे दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के अगर फीचर्स को देखा जाए तो फ़िलहाल इसे सिंगल सीटेड और ट्विन सीटेड दोनों वेरिएंट में ही बनाया जा रहा है। और Aircraft के अगर आकार को देखा जाए तो इसका लंबाई करीबन 16.9 मीटर मतलब 55 फीट 4 इंच और विंग स्पैन 11.2 मीटर मतलब करीब करीब 36 फीट 7 इंच है। Aircraft का हाइट 4.7 मीटर मतलब 15 फीट 4 इंच और इसके विंग एरिया करीबन 46.5 मीटर स्क्वायर मतलब 501 स्क्वायर फीट है। Aircraft का empty weight 11,800 kilogram, gross weight 17,200 kilogram और मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट करीब करीब 25,600 किलोग्राम है। Aircraft का फ्यूल कैपेसिटी भी करीबन 6000 किलोग्राम और पेलोड क्षमता 7700 किलोग्राम एक्सटर्नली होगा। फ़िलहाल दोस्तों एयरक्राफ्टों में दो जनरल इलेक्ट्रिक के F four one four G E four hundred के इंजनों का उपयोग किया जा रहा है, जो कि 58 किलोन्यूटन तक ड्राई थ्रस्ट और 98 किलोन्यूटन तक maximum after burning thrust produce कर सकता है। हालाँकि बाद में इसमें कोरिया अपने खुद के इंडिजीनियस इंजनों का इस्तेमाल करना चाहता है और रिपोर्ट के मुताबिक कोरिया की तरफ़ से ऑलरेडी ऐसे इंडिजीनियस इंजनों के डेवलपमेंट का काम को भी शुरू कर दिया गया है। फ़िलहाल अमेरिकी जनरल इलेक्ट्रिक इंजनों के सहारे एयरक्राफ्टों का जो अधिकतम रफ्तार है वो मार्क 1.8 या फिर कहे तो 2200 किलोमीटर पर आवर है और कॉम्बैट रेंज करीबन 1000 किलोमीटर एस्टिमेटेड है, जबकि फेरी रेंज करीबन 2900 किलोमीटर होगा और रिपोर्ट के मुताबिक इसमें हथियार के रूप में एक 20 मिलीमीटर के M61A2 Vulcan rotary cannon का उपयोग किया गया है, जबकि इसके अलावा इसमें 10 हार्ड पॉइंट मतलब 6 अंडर विंग और 4 अंडर फ्यूसलाज हार्ड पॉइंट होगा। एयरक्राफ्टों में कोई इंटरनल हार्ड पॉइंट नहीं है, जिस वजह से इन एयरक्राफ्टों का जो स्टेल्थ फीचर है वो एक फिफ्थ Generation के Aircraft का बराबर नहीं है, जबकि वहीं पे इन हार्ड पॉइंटों में एयर टू एयर मिसाइल के रूप में एमबीडीए के Meteor M one twenty AMRAAM, I R I S T, M nine X Sidewinder और एस रैम जैसे मिसाइलों को लगाया जाएगा, जबकि एयर टू सरफेस मिसाइल के रूप में K P D three fifty, A G M sixty five, Korean long range air to ground guided missile block two, M B D A के बिमस्टोन और स्पेयर थ्री मिसाइलों को लगाया जाएगा। एंटीशिप मिसाइल के रूप में A G M eighty four Harpoon, K P D three fifty और स्पेयर थ्री जैसे मिसाइल इस्तेमाल होगा और डुअल पर्पस ऑर्डिनेंस के रूप में K P D three fifty, Korean air to ship guided missile two और स्पेयर थ्री मिसाइल इस्तेमाल होगा। बॉम्ब्स के रूप में C B U eighty seven, C B U ninety seven, G B U thirty nine, mark eighty two और मार्क एटी फोर जैसे बॉम्ब और प्रिसीजन गाइडेड म्यूनिशन के रूप में J D M A, G B U fifty four, fifty six, G B U twelve, K G G B और C B U one zero five जैसे बॉम्ब्स का इस्तेमाल होगा। और दोस्तों एवियोनिक्स के रूप में इसमें फिलहाल active electronical scan array radar, electro optical targeting pod, infrared search and tracking system और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। कुल मिला के अगर देखा जाए तो एयरक्राफ्टों में कई तरीके के ऐसे फीचर है जो कि लगभग लगभग फिफ्थ Generation के एयरक्राफ्टों का जितना है, लेकिन एयरक्राफ्टों में इंटरनल वेपन बे नहीं होने के कारण इन एयरक्राफ्टों को एक प्रॉपर फिफ्थ Generation के एयरक्राफ्टों के कैटेगरी में नहीं रखा जा सकता। और दोस्तों इसी वजह से इन एयरक्राफ्टों को फिलहाल फिफ्थ Generation से थोड़ा कम और 4.5 Generation के एयरक्राफ्टों के मुकाबले में काफी अधिक ताकतवर Aircraft के रूप में देखा जा रहा है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि साउथ कोरिया के जो kf 21 boramae Aircraft क्या यह सच में Rafale Eurofighter जैसे ताकतवर तरीन 4.5 Generation के एयरक्राफ्टों को टक्कर दे पाएगा या नहीं, कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस video को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक video में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।